boba coffee या फिर बबल कॉफ़ी आपने बहुत बार सुनी होगी। आज मैं वैसे ही कुछ चीज़ आपके लिए लेके आई हूँ। तो इसके लिए सबसे पहले मैंने यहाँ पे एक सॉस पैन ले लिया है। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक गिलास के करीब पानी। ये रेसिपी एंड तक ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। अब इसके बाद इसके अंदर मैं डाल रही हूँ एक चम्मच के करीब कॉफ़ी और इसके साथ साथ मैं Agar-Agar powder ले रही हूँ। तो यहाँ मैं इस ब्रांड का Agar-Agar powder ले रही हूँ। इसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप चाहें तो इसको ऑनलाइन परचेज़ भी कर सकते हैं। साथ ही मैं प्रोडक्ट को टैग भी कर दूँगी। तो यहाँ डेढ़ चम्मच के करीब मैंने ये जो है Agar-Agar powder लिया है और इसको जो है मिक्स कर लेंगे। इसके बाद मैं इसके अंदर चीनी डाल रही हूँ। तो दो बड़े चम्मच के करीब मैंने इसके अंदर चीनी डाली है। चीनी आप थोड़ी ज़्यादा भी डाल सकते हो। इसके बाद इसको मिक्स करेंगे और इसको बॉईल कर लेंगे हम। दो से तीन मिनट के लिए बॉईल करना है। अच्छे से मिक्स करते जाएँगे। तो ये जो है, ये कॉफ़ी बहुत टेस्टी बनती है। एक बार आप ये बनाओगे ना तो आपको बहुत अच्छी लगेगी। ज़रूर ट्राई करना इस रेसिपी को और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलना। ये देखिए फ्रेंड्स, मैं इसको मिक्स करती जा रही हूँ और ये जो कॉफ़ी है, ये बॉईल होने लगी है अभी। और अच्छे तरीके से इसके अंदर जो सारा Agar-Agar powder है वो मिक्स हो गया है। देखिए, बिल्कुल भी दाने नज़र नहीं आ रहे हैं, एक सार हो गया है ये। तो इसका मतलब ये हमारा जो है लिक्विड तैयार है सेट करने के लिए। दो से तीन मिनट बस बॉईल किया है। अब इसके बाद इस तरीके का एक मैंने प्लास्टिक कंटेनर लिया है, इसके अंदर ये सारा हमारा मिक्स डाल देंगे और इसको ठंडा होने के लिए रख देंगे। हम रूम टेम्परेचर पे ही ये पंद्रह से बीस मिनट में सेट हो जाती है। ये देखिए फ्रेंड्स, ये हमारी जो है जेली सेट हो गई है कॉफ़ी की। अब इसके हम छोटे छोटे पीसेस कर लेंगे। वैसे तो राउंड सर्कल में boba tea होती है, वो मिलती है, लेकिन जो boba coffee है या जो टी है, वो उसके लिए जो बीन्स होते हैं उनको बनाने में बहुत मेहनत लगती है और बाज़ार में अगर आपको लेने जाओगे तो बहुत महंगे मिलते हैं। आज मैं आपको जिस तरीके से बता रही हूँ, ये बहुत ही आसान तरीका है और झटपट से घर में भी बन जाती है। तो मैंने बहुत छोटे छोटे पीसेस किए हैं इसके कॉफ़ी के और ये देखिए बहुत ही अच्छी कॉफ़ी जेली बन के हमारी तैयार हो गई है। ये देखिए इस तरीके से। इस तरह की कॉफ़ी आजकल ट्रेंड में बहुत ज़्यादा चल रही है और अगर आप बाज़ार में boba coffee या टी पीने जाओगे तो वो बहुत ज़्यादा महंगी पड़ती है 500 से 600 रुपये में पड़ती है। घर में आप ये सौ रुपये के अंदर अंदर बना के तैयार कर सकते हो। तो चलिए आप कॉफ़ी बीट कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने दो छोटे चम्मच Coffee Powder लिया है। इसके साथ साथ मैं दो से तीन छोटे चम्मच के करीब ले रही हूँ पाउडर Sugar. ये नॉर्मल Sugar है। इसके बाद मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी। आप चाहें तो गर्म पानी भी डाल सकते हो। बहुत कम पानी डालना है, थोड़ा सा बिल्कुल दो से तीन छोटे चम्मच के करीब पानी डाला है। और इसके बाद इसको विस्क की सहायता से मैं अच्छे से फेंट लूँगी। इसको हमें तब तक फेंटना होगा जब तक कि ये फ्लफ़ी नहीं हो जाती, बिल्कुल अच्छे तरीके से झाग वाली नहीं बन जाती। आप चाहें तो हैंड विस्कर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि मैं कर रही हूँ। फोक का भी इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर इलेक्ट्रॉनिक बीटर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं।
बेसिकली इसको हमको है ना, जो इस तरीके से देखिए लाइट और फ्लफ़ी होने तक बीट करना है। तो अगर आप इलेक्ट्रॉनिक बीटर का इस्तेमाल करोगे तो जल्दी हो जाएगा काम। हैंड विस्कर से थोड़ी सी मेहनत और टाइम लगता है। तो चलिए अब इस कॉफ़ी को बनाने के लिए हम दूध को प्रिपेयर कर लेते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक सॉस पैन के अंदर दो ग्लास के करीब चिल्ड दूध लिया है। दूध को हमें गर्म नहीं करना है। इसके बाद इसके अंदर टेस्ट को और ज़्यादा इन्हेंस करने के लिए मैं थोड़ा सा वनीला एसेंस डाल रही हूँ। ये कम्प्लीटली ऑप्शनल है, पर अगर आप डालोगे तो टेस्ट और ज़्यादा अच्छा आएगा। इसके बाद दो चम्मच के करीब मैंने पाउडर Sugar डाला है और यहाँ पे वन फोर्थ कप के करीब मैं विपिंग क्रीम इसके अंदर डाल रही हूँ। ये डालने से इसके अंदर बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ जाएगा दूध में। अब इसको हम विस्क की सहायता से अच्छे तरीके से फेंट लेंगे। तो चलिए अब बिल्कुल मार्केट स्टाइल में कॉफ़ी बनाना बताती हूँ आपको। तो इस तो इसके लिए जो हमने कॉफ़ी जेली बनाई है, सबसे पहले ग्लास में इसको डालेंगे और दो से तीन चम्मच कॉफ़ी जेली मैं इसके अंदर डाल रही हूँ। इसके बाद ये हमने वनीला वाला मिल्क जो बनाया है, ये इसके अंदर डालेंगे। मिल्क बिल्कुल चिल्ड है तो बहुत अच्छा लगेगा पीने में। और इसके ऊपर हम ये हमारी बीटन कॉफ़ी डाल देंगे। तो लग रहा है ना बहुत ही ज़्यादा डिलीशियस। दो से तीन चम्मच के करीब में ये बीटन कॉफ़ी है जो इसके ऊपर डाल दूँगी। बहुत टेस्टी, बहुत डिलीशियस हमारी ये जो है जेली वाली कॉफ़ी बनके तैयार हो गई है। I hope friends आपको ये रेसिपी बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। और एक बार तो ये जेली कॉफ़ी ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, आपको बहुत पसंद आएगी। और फ्रेंड्स ये कुछ दूसरे वीडियोज़ हैं हमारे चैनल के जो आप क्लिक करके देख सकते हैं। Thank you.